अपना स्वाबी मान भारता चे चौकिदार माननिय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी अपने शे संवाच करदाएग मोदी, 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 मोदी भारत माता के भारत माता के शुवरी शाय बाबा चा सानिज्यात असलेला या नगरिला माझा नमन महरास्ट्र आने अहमद नगर चा सर्व बंदु भगेगाना उद्या चा सिगाम नवमी चा खोब-खोब सुभच्छा तो इस समय पहले जब मैं आपके बीच आशिरवार लेने आया था तब आपने जितना प्यार दिया था आज इससे भी अधिक्ष ने मैं इस समय महसुस कर रहा है और यह मेरा सवभाग यह है इसी तारिक को आपके बीच में आया था लेकिन उस समय आधे लोग भी नहीं थे और आज क्या करण है दबल से भी जाजा लोग है आपके इस प्यार को दिश्वास को मैं नमन करता हूं भाई और भेहनों वाकई आपने इतनी गर्मी में यहां आकर मुझ पर कर्ज और बहा दिया है साथियों यह भूमी कब तपस्या की सेवा की स्रधा की सबका साथ सबका विकास की भूमी है साहिबाला का संदेश हो या फिर लोकमानिय तिलक का स्वराज का संकल्प और अब सुराज के लिए हमारी यात्रा इसी धर्ती में ऐसे महान संस्कार देश को दिये है आपके सयोग से इने संस्कारों के मजबूत करने की कोशिस आपके इस सेवक ने भी की है बीते पांच वर्ष में जन भागिदार से चलने वाली एक मजबूत निरना लेने वाली सरकार दुनिया में भारत में देखी है उससे पहले दस वर्ष तक याद है ने दस वर्ष कैसे गए रिमोट सरकार के दस वर्ष कैसे थे याद है ने हर देन खबार में खबर के आती थी हर देन गोटा ले, गपले, फैसले न लेना सरकार को भी दुनिया ने अच्छी तरह परखा है आज दुनिया भारत को महाशक्ति के रुप में अनुभव कर रही है तो बीते पांच वर्ष की आपकी महनत का परणाम है अब आपको ताय करना है जब इस बार आप बोग देने जाएंगे आप देश का फैसला करने जा रहे हैं देश किस दिशा में जाएगा फैसला फैसला करने जा रहे हैं तब आपको ताय करना है कि अब देश में इमानदार चोकिदार चलेंगे या ब्रश्टाचारी नामदार हिंदुस्तान के हीरो चलेंगे या पाकिस्तान के पैरविकार साथियों एक तरफ कॉंग्रेस और NCP की महामियावत की खोकले बादे और दूसरी तरफ NDA की महायूति के बुलन इरादे पर अगर आप नजर डालेंगे तो आपको ताय करने में और आसानी हो जाएगी जब कॉंग्रेस NCP की सरकार थी तो देश सरप गावी ही जेल का था कभी मुंबई में बम धमा के कभी हाँ परोस में पूरे में धमा के होते थे आज आए दिन हम उसमय बम धमा के देखते थे आए दिन होते रहते थे कभी ट्रेन में धमा के कभी बस में धमा के कभी स्टेशन पर धमा के उन बंधमा को में कौन मरता था इन बंधमा को में कौन मरता था हमारा किसान व्यापारी विद्यारती नौकरी पेशा मद्दोर यानि हर किसी की जान पर संकट था पांच बर्ष में आपने इस चौकिधार की सरकार भी देखी है अब वो बंधमा के कहां गए शाथियो इस चौकिधार ने आतं के सरपरस्तों में ये दर बिठाया है कि उनकी एक भी गलती उन्हें भारी पड़ जाएगी ये चौकिधार उन्हें पाताई से भी खोच करके निकान लाएगा और उन्हें सजा देगा भाई और बहनों याद करिए पहले जो सरकार थी वो पाकिस्तान के सामने दुनिया के सेमने कैसे कमजोर लगती थी हमारे जबान बदला लेने की मांग करते थे लिकिन सरकार को साप सुंग जाता था चौकिधार की सरकार पाकिस्तान में आतंकियों के घर में गुश कर मारने के लिए अपने सपूतों को इजाज़त देती है घर में गुश कर मारना चाहिए और ने मारना चाहिए मारना चाहिए अब भारत ने दुनिया के सामने दुहाई देना बन कर दिया है आप मुझे बताइए आप इस मजबूत भारत से खुश है गर में गुश कर आतंकियों को मारना की नाती आपको मंजीर है भाई और बहनों आप तो खुश है लेकिन उनका क्या करेंगे जिनों ने बर्षों पहले देश की भावनाओं को समझना ही छोड़ दिया साथियों इस बार तो हद ही हो गई है कॉंग्रेस एंसीपी ऐसे लोगों के साथ खड़े हैं जो कह रहे हैं कि जम्मू कश्मीर को भारत से अलग कर देंगे जम्मू कश्मीर में अलग प्रदान मंत्री बना देंगे मुझे कॉंग्रेस के लोगों से कोई उमीद नहीं है क्योंकि ये पाप उनी की पैदावर है लेकिन मुझे समझ नहीं आता है कि समझ राओ प्रवार को क्या हो गया है अरे समझ राओ आपने तो देश के नाम पर कॉंग्रेस चोर दी थी कॉंग्रेस को तोर दी थी अब देश में दो प्रधान मंत्री होने की बात पर आप कब तब चूपर होगे कब तब चूपर होगे ये दो प्रधान मंत्री वाली बात आपको मंजूर है जिस कश्मीर के लिए देश के हजारों जवानों ने बलिदान दिया क्या वो कश्मीर के पुके होने देंगे क्या कॉंग्रेस से फिर हाथ मिनाने के बाद आप भी विदेशी चस्मे से भारक तो देखने लग दे अरे सरद्राव आपकी पार्टी का नाम तो राष्टवादी रखा है आपने क्या ये नाम भी जनता की आँख में दूल जूंक में लिए डाला है क्या आपके साथ ही खुले आँ भारत में दो प्रधान मंत्री होने की बाद कर रहे है अरे छत्रपती सिवाजी की धर्ती के होकर आपको निंद कैसे आ रही है शरगरा भाई और भेनों कॉंग्रेस जम्मु कश्मीर से सेना को हटाने की बात कर रही है कॉंग्रेस कह रही है कि जवानों को मिला विशेश अधिकार हटा देगी मैं महराश्टर और देश के फर्स्ट टाइम बॉटर से भी पूछना चाहूंगा जो पहली बार 21 सदी में पैदा होने के बाद इस बार देश की सरकार के लिए बोर्दिनिक लिए जाने वाले हैं जिनों 18 सार पूरे किये हैं मैं उन से अपील करना चाहता हूं क्या देश की सुरक्षापार पहले की सरकारों का कमजोर रविया ये मेरे नव जवानों को मंजूर है मंजूर है क्या राष्टिय सुरक्षाप से समझोता इन लोगों को मंजूर है क्या 21 सदी का भारत ऐसे कमजोर देश के तोर पर होनी चाहिए भाई और बहनो जब देश सुरक्षित रहेगा तबी हर देश वासी का हित भी सुरक्षित होगा देश का भव से सुरक्षित होगा मुझे खुशी है कि पूरा देश राष्ट रख्षा के लिए एक सुर में बात कर रहा है एदि विश्वास मेरी ताकत रहा है जिसके दम पर मैं बड़े और कड़े फैसले ले पाया बड़े संकल्पों को पूरा कर पाया चाथियों पिछले पांच सालों में माहराश्च के लाखों गरीबों को अपने पक्के घर मिले हर घर में बिजली मिली घर घर में सौचालाई बने और हमारी माता बेहनों के मुझे विशेश आसिरवाद है ऐसे परिवारों में जो गैस के चुले के लिए इंतजार करते थे LPG गैस का कनेक्शन भी मिल गया ये तभी संबव हो पा रहा है क्योंकि आपने इमानदार सरकार को भोट दिया जो हमारे गुमंत समुदाए है जैसे कि हमारा बंजारा समाज है वो अलग-अलग कारों से एक स्थान से दूसरे स्थान आते जाते रहते हैं इस समाज को सरकारी मदद सही तरीके से मिल सके इसलिए आयोब बनाने का एतियासिक फैसला भी आपके वोट के कारण ही हो पा रहा है आज स्वरोजगार के लिए करोरो हिवा साथियों को अगर बैंक से बिना गैरंटी का लोन मिल रहा है तो उसके पीछे भी आपका वोट है आपके वोट की ताकत है गाउ गाउ मैं सड़के ये बाइपास पुराने लटके भटके रेलवे प्रोजेक्स आज देजी से पुरे हो रहे हैं तो इसके पीछे अगर सबसे बड़ी ताकत है तो आपका वोट है भाई और बहनों कल ग्यारा अप्रील को मातमा जोतिबा फुले की जैनती थी फुले शाहू आमबेड कर विचार धारा को कारिय रूप देने के लिए उस तरह का रड़ाय आवश्यक होता है ऐसा रड़ाय यक्तिकत स्वार्थ और परिवार के स्वार्थ की राजनिती करने वालों में नहीं हो सकता इसी सोच के साथ हमारी सरकार शित्कारी समाज की भी छोटी-छोटी दिक्कतों का ध्यान रख रही है पी-एम किसान सम्मान योजना के तहट सीधे बेंग खाते में रुप्या जमा करने का काम भी जारी है लाखों परिवारों के खेतों में उनके खाते के अंदर ऐसे परिवारों के खाते के अंदर पैसा पहुँच चुका है और बांकियों को भी जल्द ही जल्द पैसा पहुँच जाएगा साथियों भाजपा एंडिये ने इस बार बड़े संकल्प लिये हैं मैं की 23 तारिक के बार जब फिर मोदी सरकार आएगी एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर जब मोदी सरकार आएगी तो उसके बार पी एम किसान योजना जिसमें हमने बदलाव करना तै किया है अभी पांच एकर से कम भूमी वाले किसानों को उसका लाब मिलता है लेकिन 23 में के बाद नई सरकार बनने के बाद हिंदुस्तान के महाराष्टर के सब भी किसानों को इसका लाब मिलेगा साथी दिन रात मेहनत करने वाले जो छोटे किसान है उनको साथ साल के बाद नियमे पैंचन में इसका भी प्रबंद किया जाएगा किसान को पैंचन ये पहले किसे ने सोचा नहीं था जिस तरह लागत का डेड़ गुना समर्थन मुल्य का बादा हमने निभाया ये संकल्ब भी हम पूरा करने वाले हैं उपज की उचित किमत में ये सुनिश्चित करने के लिए ठोश कदम उठाये जा रहे हैं भाई और बहनों हाले में हमारी सरकार ने पश्चूप पालकों को भी किसान क्रेडिट का कार देने का उसका राब देना शुरू किया है मच्वारों को भी ये राब मिलेगा ऐसे ही गन्ना किसानों के समझ्याओं को दूर करने के लिए गन्ने से इथेनौल बनाने के लिए बड़े स्तर पर काम कर रहे हैं देज भर में इसके लिए प्लांट लगाए जा रहे हैं भाई और बहनों पानी को लेकर इस NDA की सरकार का काम आपके सामने है देवी अहल्याबाई होलकर ने जिस तरह गाउं गाउं कुए और बावरिया खुलने का भियान चड़ा था उसी तरह यहां की हमारी सरकार भी काम कर रही है हमारा प्रयास है कि नजियों का पानी जो कौकन के समुदर में बह जाता है उसका सदुप्योग हो किसान को पानी मिले इसके लिए फिर एक बार जम मोधी सरकार बनेगी फिर एक बार फिर एक बार जम मोधी सरकार बनेगी तो एक बिशेख जल सकती मंत्रा ले बनाने का संकल्प हमने लिया है फिर पानी के लिए एक अलग मंत्रा ले होगा अगर पानी की समस्या का समान कान करें तो किसान को कभी समस्या पैदा ही नहीं हो इसके माज़म से देश की नदियों का या समंदर का पानी कैसे कैसे उप्योग में लाया जा सकता है टेक्नोलोजी के द्वारा लाया जा सकता है डिसलिलेशन किया जा सकता है इसके लिए काम किया जाएगा साथ यो एक तरफ हमारे संकल्प है वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस NCP के ढकोशले है एक तरफ पानी के लिए मायूती सरकार के काम है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस सरकार में हुए गोटाले और अजीत परिवार के शर्मनाक बयान है ऐसे ही अपरागों की बज़र से देश के लोगों ने कॉंग्रेस का मन और कॉंग्रेस की नियत को अच्छी तरफ जान लिया है पहचान लिया है और इसलिए अब जनता ने ही नया नारा दे दिया है कॉंग्रेस हमेशा के लिए हटाओ कॉंग्रेस हमेशा के लिए हटाओ तभी देश में गरीबी दूर होगी कॉंग्रेस हटाओ तभी देश आगे बढ़ेगा कॉंग्रेस हटाओ तभी देश में आध्यूनिक इंफरस्ट्रक्चर का निर्मान होगा कॉंग्रेस हटाओ तभी देश में सबका साथ सबका दिकास हो पाएगा कॉंग्रेस हटाओ तभी देश में गोटाले और प्रस्टाचार से भारत मुक्त हो पाएगा भाई और बहनो इस बार आपका एक एक बोट महा यूती के समर्खन के साथ ही कॉंग्रेस और उसके साथियों को सजाद देने के लिए भी होना चाहिए याद रखिएगा ये भारत को लूड़ते रहे हैं महराश्य को लूड़ते रहे हैं ये लोग गरीब किसानों के दुश्मन है महराश्य की जंता के दुश्मन है हर बेश्वासी की आखांचा उनके लिए आख में खतक की है इस चुनाव में भी कॉंग्रेस ने जिस तरह तुगलक रोर चुनावी गोटाला किया है वो देश देख रहा है हमारे नवजवान वोटर देख रहे हैं मालू मैंने तुगलक रोर चुनावी गोटाला नहीं है नहीं मालू ऐसी बाते अख़बार में जड़ा कम आती है लेकिन तीवी पर आपने नोटों के बंडल के बंडल देखे होंगे तुगलक रोर ये दिल्ली के अंदर एक रोर है उस पर एक बड़ा शांदार बंगला है उस पर एक नेताजी रहते हैं और वहाँ कैसे कैसे खेल खेले गए उसका कच्चा चिठा निकल करके बाहर आए और क्या है मत्पने से बोरे बोरे भरकर के रुपिये वहाँ आए और जो पैसा ग्यरी बच्चों को कूपोशन से बचाने के लिए मत्पने सरकार को भेजा गया था वह पैसा लूट कर कॉंग्रेस चुनाओं में लगा रही है ऐसे प्रस्टाचार को माप करेंगे क्या प्रस्टाचार को सहन करेंगे अभी तो मद्ध पुदेश की सरकार अभी अभी बनी है और इतने दियों में उन्होंने बिल्कुल चारों तरफ से जमा करना शुरू कर दिया उनकी आद़ जाती ही नहीं है दिल्ली के तुगलक रोड में बोरा भर भर के मिल रही नोटों की गड़ियां कॉंग्रेश की असली पहचान है भाई और बहनों ये चोकिदार चोकनना है ये चोकिदार इमानदार है और तभी तो इन चोरों को पकड़ ये पकड़ पाया भाई और बहनों इतिहास साथ्षी है कि भारत में स्वराज की परिकलपना सबसे पहले 46 सिवाजी महराज ने की थे मेरी आकांचा है कि सुराज जस्थापित करने के NDA के काम को आगे बढ़ कर सिवाजी महराज के सपनों को पूरा करने के लिए पूरी ताकत से जुट जाएं महराज से के सभी साथ्षीों से मेरा आग्रा है कि केंदरे में मुझे मजबूत करने के लिए कमल के निशान पर बटन दबाईए जहां हमारे महायूती के मेंबर लड़ रहे हैं दनुस बाण उनके लिए बटन दबाईए और जब आप कमल पर बटन दबाएंगे दनुस पर बटन दबाएंगे आप विश्वास रखे वो वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाएगा आपका एक वोट इस चौकिदार को मजबूत करेगा खोती नियत वालों को दूर करेगा अब आप एक संकल पर लीजिए मैं बोलूँगा उसके बाद आपको भी बोलना है बोलेंगे आपको बोलना है गर गर में चौकिदार क्या बोलेंगे गर गर में चौकिदार बोलेंगे पुड़ी ताकत से बोलेंगे दोनों मुर्थी भन करके बोलेंगे इधर वाले भी बोलेंगे ये भी बोलेंगे पीछे वाले भी बोलेंगे ये मंच वाले भी बोलेंगे सब बोलेंगे ब्रस्टाचारियो होशियार ब्रस्टाचारियो होशियार भगोरों पर कानून की मार मन लहुआ काला कारोबार देश जोईयों पर कडा प्रहार आतन पर आखरी वार दुस्बन हो जा खबरदार गुस पेठिये भागे सीमा पार तूटेगी जात पात की दिवार वह उस बात की होगी हार दागदार पे भारी कामदार बहुत बहुत धन्यवार मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की आतन दिवार बहुत रु़ मेरे सीमादा प्राइड बोलना, दिवार प्रास ह सकत टतन है इस बाट suggested in the work इंघवार बाट प्राजysis आतना झाल झाल